अगर आपके घर में बॉन पीटा या चॉकलेट सिरप या चॉकलेट प्रोटीन पाउडर नहीं है तो आप बच्चों को ओरियू चॉकलेट मिल्क सिक बहुत ही आसानी से बना करके दे सकते हैं और यह बहुत ही कमिन गेटिन में बन करके तयार हो जाता है तो चली इसे बनाना स्टार्ट करते हैं इसे बनाने के लिए मैंने एक ग्राइंडिंग जार में 300 ml दूद ले लिया है दूद को रूम टमप्रेचर पे लें आप अपने हिसाब से दूद ले लें मैं 2 गलस के में नषी में दूद दालूद लेंगे आपके पास कोई भी बिस्केट चॉकलेट वाला है तो आप उसे डाल लें अब आनके पीदिक एक poucoलेट कर का डालेंगे आप कोई भी चॉकलेट कर कि इसमें डाल शेज़ रूम टमप्रेचर पहरखा हुआ चोकलेट भी ड है तो घ्रेट ट्रीन कर लेंगे फिंगी कि ग्राइण हो गया है अब चली हम हुआ के लिए ग्लाश को तैयार करेंगे लैंगे अब चोप्लीटे से कानेज कर लेंगे जिससे देखने में थोड़ा सब अच्छा लगेगा अपक औरियो देंगे अब हम इसे थोड़ा सा फ्रीज में रख देंगे जिससे अच्छे से ही सेट हो जाए फिर हम इसमें ओरियो चॉकलेट सेप को डाल के सर्व करेंगे अचरे से ग्लास में डाल लेते हैं ये देखी इसका टेक्चर कितना अच्छा लग रहा है देखने में आप इसे ऐसे भी पी सकते हैं लेकिन हम इसे थोड़ा सा क्रीम और चॉकलेट के साथ डेकोरेट करेंगे जिससे देखने में और भी अच्छा लगे आप इसे किसी भी मौसा में बच्चों को पिला सकते हैं कि इसमें मैंने कोई भी आइस क्यूप्स या आइस क्रीम नहीं इंच किया है और ये बच्चों को बहुत जादा पसंद आता है थोड़ा सा इसमें चॉकलेट चिप्स डाल देंगे अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करिए कोमेंट करिए और अपने फामिली फ्रेंट्स को सेयर करिए और मेरी रेस्पी के अथि लगी कमेंट सेक्षन में जरूर बताई और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करिए थैंक्स पर वाचिंग मैं वीडियो बाई बाई टेक केर